तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि हम इस बैग के डिज़ाइन को कटिंग किस तरह से करेंगे, और आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम इस बैग के डिज़ाइन को बनाएंगे किस तरह से। इस बैग के डिज़ाइन को कटिंग किस तरह से करेंगे वो वाली वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा भी फ़ायदा होता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो इस बैग के डिज़ाइन को बनाना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, लेकिन इसमें एक दो जगह कुछ ऐसे काम हैं जिसको अगर आप समझ लेते हो तो आपको बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। तो सबसे पहले हम एक चैन लेंगे। चैन का साइज़ होगा 18 इंच लंबा और 8 नंबर चैन है ये। इसमें एक कपड़ा और एक कपड़ा लेंगे। कपड़ा का साइज़ होगा 3 इंच लंबा और चैन के जितना चौड़ा। इसे करने के बाद हम इसे इसमें इस तरह से रखकर हम पूरा सिलाई कर लेंगे यहाँ तक। ये हमारा चैन यहाँ तक का आएगा। उसके बाद हम पाइपिंग से इसे कवर कर लेंगे। जितना भी जगह हमारा सिलाई होगा सभी जगह पर हम पाइपिंग से कवर करेंगे। उसके बाद इसका जो ये वाला हिस्सा है हम इसे ले लेंगे और फिर इसे हम इस तरह से करके इस तरह से रखेंगे। करीब करीब हाफ इंच हम नीचे वाला को बाहर निकाल के रखेंगे और फिर हम सिलाई करेंगे। ये हमारा सिलाई हो चुका है। ये इस तरह का सिलाई होगा और एकदम और बिल्कुल आराम आराम से सिलाई इसे करना है ताकि सिकुड़न कहीं पे ना आए। और जितना पतला हो सके पतला सुई चलाएंगे हम इसमें। कभी 20 नंबर या 22 नंबर सुई हम इसमें चलाएंगे तो सही होगा, क्योंकि ये कपड़ा बहुत पतला है इसलिए। और फिर इसे इतना करने के बाद हम एक कपड़ा लेंगे। इसका साइज होगा 8.5 इंच लंबा और 2.5 इंच चौड़ा, और इस कपड़े का नाम हाई पूरा है, ठीक है। उसके बाद हम इसे इस तरह से रखेंगे। करीब करीब 2 सूता हम बाहर निकालेंगे, इधर से भी और ऊपर से भी, और चैन को जो है सटा लेंगे पूरा, ठीक है। और उसके बाद हम सीधा सिलाई कर लेंगे। ये हमारा सिलाई हो चुका है। ये इस तरह का सिलाई होगा।
उसके बाद इस तरफ वाला जो हमारा राउंड है इसके हिसाब से हम एक टेम्पलेट बना लेंगे। इसके हिसाब से एक हम टेम्पलेट बना लेंगे और इसे इस तरफ इस तरह से रखकर हम एक निशान लगा लेंगे, ताकि जितना बड़ा इधर का हमारा राउंड है इतना ही बड़ा हमारा राउंड इधर भी हो जाए। और नीचे भी एक हम टेम्पलेट बना लेंगे, नीचे का राउंड के लिए नीचे एक छोटा सा राउंड हम करेंगे। इस तरह से टेम्पलेट बना लेंगे और यहाँ भी एक निशान हम लगा लेंगे दोनों तरफ। ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम दो पीस अस्तर लेंगे। जो हमारा पॉकेट का साइज होगा उससे थोड़ा बड़ा हम अस्तर लेंगे, दो पीस। दोनों अस्तर को इस तरह से रखने के बाद पॉकेट को हम इसके ऊपर रख देंगे। पॉकेट को इस तरह से रखने के बाद अब हम इसे सिलाई करेंगे। और पॉकेट को इतना सिलाई करने के बाद अब हम एक स्पंज ले लेंगे और इसे भी हम पॉकेट के जैसा हम राउंड कर लेंगे, ऊपर ऊपर और नीचे दोनों तरफ। और साइज़ में पॉकेट से थोड़ा छोटा होना चाहिए स्पंज, ठीक है। ये 8 mm स्पंज है। उसके बाद हम इसे इसके अंदर डाल लेंगे। इसे इसके अंदर डालने के बाद अब हम जितना सिलाई हमारा बचा हुआ है हम उसे भी सिलाई कर लेंगे। अभी हमारा पूरा सिलाई हो चुका है, जो बढ़ा हुआ है हम उसे छांट लेंगे। इसे करने के बाद अब जो हमारा पॉकेट का चैनपट्टी है हम उसे ले लेंगे। ये हो गया हमारा चैनपट्टी। अगर आपने इस बैग के डिज़ाइन का कटिंग का वीडियो नहीं देखा तो आपको ये वीडियो समझ नहीं आएगी। तो अगर आपने इस बैग के डिज़ाइन का कटिंग वाला वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप पहले जाकर उस वीडियो को देख लें। चैन पट्टी लेने के बाद हम चैन ले लेंगे और कपड़ा को हम सीधा रखेंगे और जो चैन है चैन को इस तरह से उल्टा कपड़ा के ऊपर रखकर हम इसे सिलाई कर लेंगे। इसमें चैन लगाने के बाद अब हम पाइपिंग ले लेंगे, इसे हम पाइपिंग कहते हैं। इससे हम जहाँ सिलाई है हमारा वहाँ हम कवर कर लेंगे और कवर करने के बाद हम इसमें एक रनर लगा लेंगे। इसे करने के बाद अब जो हमारा पॉकेट वाला साइड है हम उसे ले लेंगे और इसमें हम सेंटर का निशान लगा लेंगे दोनों तरफ, यहाँ भी और यहाँ भी। और फिर पॉकेट ले लेंगे, पॉकेट में भी यहाँ पर हम सेंटर का निशान लगा लेंगे और फिर हम इस तरह से इसे नापी करेंगे जैसा कि हम हर वीडियो में करते हैं। इस तरह से नापी करेंगे। मैं पहले ही नापी कर चुका हूँ तो हमारा इतना ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम 3 बार फोल्ड करने के बाद इस तरह से 3 बार फोल्ड करेंगे, उसके बाद हमारा इतना बच रहा है, इतना हमारा बच रहा है इस तरह से।
अब हम इसका साइड और चनपट्टी को जोड़ेंगे। इसे हम किस तरह से जोड़ेंगे उसे आप ध्यान से देखिए। इसे हम इस तरह से इसके ऊपर रख लेंगे इस तरह से, और जो हमारा इतना बढ़ रहा है तो हम इसे इस तरह से सिलाई नहीं करेंगे। और हम यहाँ से जितना हमारा बढ़ रहा है, यहाँ पर कम बढ़ रहा है तो यहाँ पर कम सिलाई करेंगे, और इधर ज़्यादा बढ़ रहा है तो इधर ज़्यादा सिलाई करेंगे। मतलब जहाँ जितना बढ़ रहा है उतना ही सिलाई हम करेंगे। हमारा सिलाई हो चुका है, ये इस तरह से रहेगा। और ये जो बढ़ा हुआ है हम इसे छांट लेंगे इस तरह से, दोनों तरफ को हम इसी तरह से छांट लेंगे। और फिर हम पॉकेट ले लेंगे और पॉकेट में जो हमारा सेंटर के निशान है और साइड में जो सेंटर के निशान है, दोनों को सेंटर के निशान को हम मिलाकर इस तरह से साइड को ऊपर रखेंगे और फिर हम पूरा सिलाई कर लेंगे। अब ये हमारा सिलाई हो चुका है। सिलाई करने के बाद हम यहाँ पर पाइपिंग से कवर कर लेंगे। उसके बाद हम इसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हम एक अस्तर लेंगे, इससे थोड़ा बड़ा, और इसमें भी हम एक सेंटर के निशान लगा लेंगे। उसके बाद जो हमारा साइड में जो सेंटर वाला निशान है उस सेंटर के निशान को और जो हमारा अस्तर में सेंटर के निशान है, दोनों का सेंटर के निशान को मिलाकर हम इसमें अस्तर को हम सिलाई करेंगे। ये हमारा अब अस्तर लग चुका है, जो बढ़ा हुआ है हम उसे छांट लेंगे। इसे करने के बाद फिर हम चेम्बर वाला चनपट्टी ले लेंगे, इसमें भी उसी तरह से चैन लगा लेंगे और फिर चेम्बर वाला साइड ले लेंगे, इसमें भी हम सेंटर के निशान लगा लेंगे दोनों तरफ, और फिर इसे भी हम उसी तरह से नापी करेंगे और आखिर में जितना बचता है उतना ही हम सिलाई में दबाएंगे। ये हमारा सिलाई हो चुका है, इसे भी हम उसी तरह से यहाँ से छांट लेंगे। उसके बाद हम पॉकेट ले लेंगे, चैम्बर वाला साइड ले लेंगे और जो हमारा सेंटर का निशान है, दोनों सेंटर के निशान को हम इस तरह से मिलाएंगे और फिर हम इसे सिलाई कर लेंगे। अब ये भी हमारा सिलाई हो चुका है। अब यहाँ पर हम पाइपिंग से कवर कर लेंगे। अब ये हमारा फ्रंट पल्ला पूरा रेडी है। इसके बाद अब हम बैक पल्ला देखेंगे। बैक पल्ला जो हमारा है वो इस तरह का रहेगा।
हमारा जो बैक पल्ला का साइज है उसका साइज है 19.5 इंच लंबा और 13 इंच चौड़ा। चनपट्टी के साइज मैंने कटिंग वाले वीडियो में बता दिया है आपको। और जो हमारा साइड है वो 3 भाग में होगा, एक यहाँ, दूसरा ये वाला और तीसरा नीचे। तो इसका जो साइज होगा 8 इंच लंबा और 5 इंच चौड़ा। ये हम 2 पीस लेंगे एक पीस माल में। और जो हमारा नीचे का हिस्सा है उसका साइज है 14 इंच लंबा और 5 इंच चौड़ा, ये एक पीस लगेगा। और जो बोतल रखने वाला का साइज है, नीचे इस तरह का कपड़ा हमने दिया है, तो इसका साइज है 3 इंच चौड़ा और 7.5 इंच लंबा। और जो बोतल का नेट है उसका साइज है 7.5 बाई 7.5 इंच, ये हमारा 2 पीस लगेगा। और जो हमारा पट्टा का साइज होगा वो 17 इंच लंबा होगा और पट्टा का चौड़ाई यहाँ पर 3.5 या 3.25 इंच जितना रखेंगे और नीचे हम कम रखेंगे। ये हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे इस तरह से इसके अंदर डालकर सेंटर टू सेंटर मिलाकर हम पूरा सिलाई कर लेंगे। उसके बाद इससे थोड़ा बड़ा एक अस्तर हम लेंगे और अस्तर को भी इसी तरह से सिलाई कर लेंगे। उसके बाद हमारा जो बैग है वो बनकर इस तरह का तैयार हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।